एलविश यादव से मिलने जब उनके फादर पहुंचे है तो एलविश ने अपने फादर से क्या कुछ कहा है चलिए बात करते हैं दोस्तों स्वागत है आप सभी का बॉलिवुड स्पाय में मैं हूँ अदितीश शर्मा तो दोस्तों एलविश यादव के फादर और उनकी मदर के इंटरव्यू के बाद बहुत सारे खुलासे हुए हमें ये भी पता चला कि एलविश यादव ने कोई कबूल नामा नहीं दिया है कोई जुर्म कबूल नहीं किया है एलविश यादव के फादर ने ये चीज़ क्लि को जब यहां तक पहुंच गए हैं तो तो यहां पे अलविश यादव के फादर का कहना था कि हाँ बिटा हम देख रहे हैं उसी चीज के लिए फिलहाल आगे जो है चीजे प्रोसेस में हैं तो दोस्तों यहां पे अभी तक क्लियर नहीं हुआ है कि कब तक बेल मिलेगी और आ जानते हैं कि 14 दिनों की नियाए खिरासत है उसके बाद चीजे क्लियर होंगी सामने आएगा सब के आखरकार क्या हो रहा है लेकिन फिलहाल फैमिली और एलविश यादव को इन चीजों से काफी जदा परिशान है आप सभी को क्या कुछ है कहना कॉमेंट्स में बताइए ज झाल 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 झाल